हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों I hope आप सभी अच्छे और अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। अभी किस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की, जो जिन बच्चों ने अपना मनचाहा मार्क्स प्राप्त नहीं किया है या जो बच्चे एक दो सब्जेक्ट में एक सब्जेक्ट में फेल हो गए और उन्होंने सोचा कि मुझे सप्लीमेंट्री नहीं देकर एक बार स्कूटनी में चांस आजमाना है, क्योंकि स्कूटनी का रिजल्ट आने के बाद सप्लीमेंट्री का भी फॉर्म भर दीजिएगा। दोनों फॉर्म आप एक साथ फिलअप कर सकते हैं। अगर आप स्कूटनी में पास हो जाते हैं तो आप सप्लीमेंट्री का रिजल्ट आपका नहीं आएगा। तो यहाँ पर देखिए, मैंने आपको एक मार्कशीट दिखा रहा हूँ। ये तो आफ्टर स्कूटनी मार्कशीट है, बिफोर स्कूटनी वाला मार्कशीट मुझे कुछ टाइम लगेगा मैं खोजने में। हालांकि अगर आप लोग कमेंट में करिएगा तो मैं बिफोर एंड आफ्टर स्कूटनी का मैरिज करके एक वीडियोस बना दूंगा, यानी दोनों मिक्स करके बिफोर एंड आफ्टर स्कूटनी दोनों दिखा दूंगा। स्कूटनी के बारे में अगर आप लोगों को पता नहीं है तो नीचे लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, वो वीडियोज़ पहले देख लीजिए। ये पार्ट टू वीडियो, और मैंने बोला था कि दस वीडियो की सीरीज दूंगा रिजल्ट आने आने तक, स्कूटनी के रिजल्ट कब तक आएंगे, तो स्कूटनी पे आपके टोटल दस वीडियोज़ आएंगे, तो उसमें से यह पार्ट टू आप लोग देख लीजिए। सबसे पहले ये देख लीजिए, मेरे एक फ्रेंड का जो है वहाँ पे, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आफ्टर स्कूटनी लिखा हुआ है, यानी स्कूटनी के बाद ये बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की मार्कशीट थी, प्रिंस माही नाम था, रीना देवी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पूरी प्रोसेस यहाँ पे दी गई है। स्कूटनी के बाद आपके जो मार्कशीट आते हैं गाइज, यहाँ देखिए, यहाँ पे फोर थर्टी नाइन मार्क्स थे। और मैं चलिए वहाँ पे एक और मार्कशीट मैं आपको दिखाई देता हूँ। ये देखिए, वो पहला मार्कशीट है, यहीं पर था, मुझे ध्यान नहीं था। यहाँ पे देखिए, ये पहला मार्कशीट है जो कि बिफोर स्कूटनी था, यानी बिफोर स्कूटनी था। और यहाँ पे आप स्कूटनी और सब चीज़ रोल नंबर देख सकते हैं सेम था। यहाँ पे थ्री नाइन्टी फाइव मार्क्स हैं, थ्री नाइन्टी फाइव मार्क्स है। और यहाँ पे आप देख सकते हो थ्री नाइन्टी फाइव के बाद यहाँ पे है four thirty nine, four thirty nine, यानी एक ही सब्जेक्ट में फोर्टी फोर मार्क्स गेन हुए थे, और वो भी ओनली मैथमेटिक्स में। मैथमेटिक्स में कभी कभी क्या होता है गाइस कि आपके ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव के आंसर्स छूट जाते हैं, या कभी कोई ऐसे नंबर छूट जाते हैं जो काउंटिंग में नहीं आते हैं, लेकिन रियलिटी में अगर आपका मार्क्स गेन होना होता है तो वो मार्क्स आपके गेन हो जाते हैं वहाँ पर, और आपके मार्क्स बढ़ते हैं और वहाँ से आपको मार्क्स ओरिजिनली मिल जाते हैं। मार्क्स कम होने की संभावनाएं बिल्कुल कम होती है। और मार्कशीट आपके वेरिफिकेशन में वो बहुत ही लंबी प्रोसेस होती है कि मार्कशीट आपके पहले वाले चलेंगे या दूसरे वाले चलेंगे, ये मैं अलग से वीडियो में बताऊंगा कि कौन से मार्कशीट वेरीफाइड होते हैं। लेकिन अगर आपके मार्क्स बढ़ते हैं तो आपके सेकेंड मार्कशीट 28 डेज में ही चले आते हैं। 28 दिन में मेरे दोस्त को मिल गया था, लेकिन आप लोगों को 2020 के बच्चों को शायद अभी तक नहीं मिला है। इसके लिए आपको ट्वीट करने होते हैं, ट्विटर के जरिए आप अपनी बात सीएम तक रख सकते हैं। देन उसके बाद वेरिफिकेशन के लिए वो बातें आगे जाती है सरकार के थ्रू और वो आपकी हेल्प के लिए आगे आती हैं। तो आप लोग ट्विटर पे ज़रूर जाइएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ ट्विटर का भी, आप लोग वहाँ से जाके ट्वीट करिएगा ये पार्ट टू है वीडियो का। आप लोगों से उम्मीद है कि पार्ट वन जरूर देखिएगा। पार्ट वन में ही सारी प्रोसेसिंग बता दी है मैंने कि किस तरह से आपको स्कूटनी करने होते हैं, अलग अलग मार्कशीट भी दिखा दिया है तथा क्या क्या वेरिफिकेशन होती है। एक सब्जेक्ट के आपको सत्तर रुपये लग रहे हैं, आपको पता होना चाहिए। और ये एक तार, चार तारीख से फॉर्म इसके स्टार्ट हो जाएंगे। तो सारी वीडियो में जानकारी मैं दे चुका हूँ और किसी तरह की जानकारी आती है वो भी आप तक पहुँचाऊँगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो को शेयर करना ना भूलना ताकि आपके दोस्त भी इस तरह से फॉर्म भर सके। और साथ ही साथ जाके लिंक में कुछ इंपॉर्टेंट वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, वो भी जाके जरूर देख लेना। धन्यवाद, दिन आपका शुभ हो।